Welcome to Community Debate BC before Covid and AC after Covid. तो अब हम अपनी एक्टिविटीज़ जैसे कि कम्युनिटी की एक्टिविटीज़ जारी हैं, उसके साथ साथ आपको ख़बरें पहुंचाने की भी ज़िम्मेदारी वापस लेंगे। जैसे कि आपको पता है कि कोविड के दौरान ज़िंदगी तकरीबन मुंजमद हो गई। बहुत से लोग, बहुत से काम इससे बहुत मुतासर हुए। पाकिस्तानी कम्युनिटी में ख़ास तौर पे जो अपनी वाइब्रेंट कल्चर एक्टिविटीज़ और कल्चर मेलों की वजह से बहुत मशहूर है, उसके बहुत से काम रुक गए। रुक गए या आहिस्ता हुए या उनकी नेचर बदल गई। इस पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे पास दो बहुत ही खूबसूरत लोग मौजूद हैं जो हमेशा हमारी कम्युनिटी में बहुत ही रंगारंग तकरीबात का अहतमाम करते हैं। इसके साथ साथ प्रॉपर्टी में भी बहुत इन्वॉल्व हैं। Team of two Shehla Jafri और अहमद जाफरी, आप दोनों को TAG TV में खुश आमदीद।
Thank you very much. It's an honor that we are back here after the pandemic. We are still in the pandemic, but things are better right now. Thank you very much.
बहुत बहुत शुक्रिया TAG TV का जनाब असलम गुरा साहब, ताहिर साहब और आप सादिया हलीमा साहिबा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, वही खूबसूरत चेहरा, वही खूबसूरत जगह, वही खूबसूरत लोग, जिस तरह से इस्तकबाल किया आप लोगों ने हमें आज स्टूडियो में। सब भूल गए कि पेंडेमिक आया था नहीं आया था। बड़ा अच्छा लगा आके और इंशाअल्लाह अज़ीज़ बातें और होंगी, बातें और चलेंगी और मज़ा आएगा।
शैला, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। आप आ, क्या तबसरा करेंगी BC before Covid, AC after Covid, और बल्कि इसको ये कहना चाहिए कि चलता हुआ कोविड।
चलता हुआ
हाँ, चलता
<laughs> तो इस पे हमारी कम्युनिटी के ऊपर क्या असरात नजर आए, नुमाया असरात?
देखें, पूरी दुनिया में नज़र आए, लेकिन ऑफ कोर्स हमारी कम्युनिटी जो है ना वो एक दूसरे से बहुत इन्वॉल्व है। हम लोग एक दूसरे से बहुत जुड़े हुए हैं, ये हमारा कल्चर है और इस कल्चर के तहत हम लोगों पे अफेक्ट इसका मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा हुआ है। और लेकिन अब हम क्या उसके ऊपर बात करें, ज़्यादा हो गया, हो चुका, लेकिन अब Ahmed and Shehla Jafri the team of two just for you ये चाहते हैं कि हम अपनी कम्युनिटी को वापस उसी जगह पे ला के खड़े खड़ा करें जहां पेंडेमिक शुरू हुआ था, बल्कि उससे ज़्यादा अपर लेवल पर आ जाए हमारी कम्युनिटी और सब कुछ फिर से उसी तरह तरोताज़ा हो जाए। और इंशाअल्लाह उसी के लिए हम कोशिशें कर रहे हैं और इन कोशिशों में हमारा इवेंट आ रहा है। और जो आप बहुत खुश हुई हलीमा कि हमने फिर से इवेंट स्टार्ट किए, Designers and Bridal Expo 2022, अल्हम्दुलिल्लाह मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर में nineteen March and twenty March ये दो दिन का एडवेंचर लेकर आ रहे हैं और स्पेशली इसीलिए कि हमारी कम्युनिटी वापस एक छत के नीचे आए, जैसा कि हमेशा हमारी कोशिश होती थी। और बहुत कुछ इसके अंदर होगा, लेकिन जैसे जैसे हम प्रोग्राम में चलते चले जाएंगे, बट ये चीज़ मैं शुरू में ही कहूँगी कि फ्री एडमिशन है इसमें, फ्री पार्किंग है और जितनी भी बिजनेस कम्युनिटी हिस्सा ले सकती है उसको हम welcome करेंगे।
आपकी तरफ आती हूँ। जी फरमाइए अपने तासुरात, आपकी क्या ऑब्जर्वेशंस हैं, आपके क्या चैलेंजेस हैं और आप कैसे देखते हैं कि हम आने वाले वक्त में आ, कैसे कोप करेंगे चीज़ों के साथ?
जी ज़रूर। आने वाले वक्त की आज इब्तिदा है, पहला दिन है मार्च फर्स्ट। बहुत सी चीज़ों को जो है हटा दिया गया है, बहुत सी पाबंदियाँ जो आयद की गई थी। ये बहुत अच्छा शगुन है, बहुत अच्छा साइन है, बहुत अच्छी एक पेशरफ्त है और बहुत इंकरेजमेंट है इससे। इन सब चीज़ों को अगर जमा किया जाए तो आने वाला वक्त बहुत सुनहरी, बहुत प्यारा नज़र आ रहा है। और इसके साथ साथ आप जैसे लोग हैं, मीडिया है, media is the is the biggest you know thing. तो ये जो चैलेंजेस हैं इनको मीडिया काफ़ी हद तक जो है कवर कर लेता है और आगे इम्प्रूवमेंट के लिए सही सिमत में चला जाए तो बहुत तेज़ी से जाया जा सकता है और हम जा रहे हैं। देख लीजिए जैसे कि आपके साथ हम बैठे हुए और आने वाले वक्त के ऊपर बात कर रहे हैं और बड़ी अच्छे तरीके से इसको हम इंशाअल्लाह अपने इवेंट से शुरू कर रहे हैं।
इंशाअल्लाह।
जैसे हम जो कर सकते हैं, the team of two just for you, Ahmed and Shehla Jafri, ये हमारा इवेंट हर साल होता था, दो साल नहीं हुआ। हमने दो साल पहले ऐलान कर दिया था कि नहीं करेंगे, अब फिर ऐलान किया तो लोग इतने खुश हैं, इतनी कॉल्स, इतनी ईमेल्स, टेक्स्ट मैसेजेस और अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छे जनाब ख्याल के साथ और एक कॉन्फिडेंस के साथ हम फिर आ रहे हैं। और उन्नीस बीस मार्च जैसा शहला ने कहा है इसकी इब्तिदा होगी। और सादिया आपने हमेशा बड़ा सराहा, बड़ा सपोर्ट किया। आप देखिएगा कि आज पहली मार्च हम आपके साथ मौजूद हैं और ये सपोर्ट हमें बहुत आगे ले जाएगी।
चलिए वापस आते हैं एक्सपो की तरफ। आप क्या समझते हैं कि पेंडेमिक के दौरान स्पेशली जो छोटे बिजनेसेस थे, जो मेले थे, जिनको हम कहें वो पब्लिक गैदरिंग जिनके अंदर आवाम मिलती थी, खुश होती
हम्म हम्म
हाँ बिल्कुल।
थी, अपनी सेलिब्रेशंस करती थी, वो सब बंद हो गए क्योंकि रिस्ट्रिक्शंस थी।
बहुत ज़्यादा।
तो अब आप क्या समझती हैं कि ये सब आया, ये सब ठीक है, ठीक रहेगा या इसमें क्या चैलेंजेस हैं?
देखें, चैलेंजेस हम खुद क्रिएट करेंगे। जो रिस्ट्रिक्शंस ख़त्म कर दी गई हैं, हमें चाहिए कि थोड़ी से हम उनको फॉलो करते रहें। और ऑफ कोर्स क्वारंटीन अगर किसी की तबीयत ख़राब है तो इस किस्म की गैदरिंग्स में ना एंटर हों, ताकि ये सिलसिला चलता रहे, हम वापस उस तरफ ना जाएं। और इंशाअल्लाह ऐसा होगा, लोगों में लोग अब वैक्सीनेशन काफ़ी हद तक हो चुकी है, वैक्सीनेटेड हैं लोग और बूस्टर भी लग चुके हैं काफ़ी परसेंटेज को। और दूसरी चीज़ ये कि लोगों ने बहुत कुछ सीख लिया, हलीमा, बहुत कुछ सीख लिया कि जो दो साल हमारे गुजरे हैं इसमें, उसमें लोगों ने सफ़र भी बहुत किया, मेंटल हेल्थ उसमें हमारी बड़ी डिस्टर्ब हुई। और जो इवेंट्स हम करते हैं, जब पेंडेमिक नहीं आया था उस वक्त भी लोग हमसे आके, इवन इवेंट में भी हमसे आके लोग यही कहते थे कि आपने बहुत अच्छा किया कि आप इस तरह की गैदरिंग रखते हैं, बिजनेस वेंचर रखते हैं और हम मिलते हैं, एक छत के नीचे जमा होते हैं, खाना पीना होता है, एंटरटेनमेंट होती है, फैशन शो होता है और बैठने का भी इंतज़ाम होता है वहाँ पर। और मतलब फैमिली गैदरिंग की तरह से हम इसको अरेंज करते हैं, जो अब बहुत ज़रूरी है। तो इंशाअल्लाह ताला इस चीज़ को लेकर ही मैंने स्टार्ट किया। मे, आ, मेरा सबसे पहला इवेंट और सबसे पहले मैंने अनाउंस किया इस इवेंट को और बहुत मजबूत दिल करके अनाउंस किया कि इंशाअल्लाह, क्योंकि हमें हो उम्मीद थी कि चीज़ें अच्छी हो जाएंगी, अच्छी हो रही हैं। इसीलिए मैं कहती हूँ कि इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल ज़ाया ना होने दें। जो हमारी तमाम बिज़नेस कम्युनिटी है, स्टॉल बुकिंग करे, वहाँ पर अपनी जगह ले, अपनी टेबल ले और अपने बिज़नेस को प्रमोट करे, एग्जीबिशन करे, सेल्स करे, अपने क्लाइंट्स बढ़ाएं। लोगों पता है क्या हुआ है इस पेंडेमिक में, मेंटल हेल्थ की वजह से लोगों की मेमोरी लॉस बहुत हुई है। एंड it study की गई है इसके ऊपर कि मेमोरी लॉस हुआ है लोगों, एक आम लोगों को भी हुआ है। तो वापस लाने के लिए हमने ये सब करना ही करना है इंशाअल्लाह। Ahmed and Shehla Jafri, the team of two just for you, आपसे वादा कर रहे हैं कि हम वापस आएंगे, बल्कि उसके आगे तक चलेंगे। आपने आना है मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर में, जो 75 डेरी रोड मिसिसागा, कैनेडी और ओंटारियो का इंटरसेक्शन है और ज़बरदस्त लोकेशन है, हर तरफ से, टोरंटो से, उधर मिल्टन से, ऑरेंजविल से, सब जगह से वहाँ लोग सेंट्रल लोकेशन चूज़ किए हमने और इंशाअल्लाह बहुत कामयाब होगा। वहाँ पर फूड कोर्ट होगा, आप सारा दिन स्पेंड कर सकते हैं। और जितने भी हमारे वेंडर्स इस वक्त बुक हो चुके हैं, वो बहुत ही क्या कहना चाहिए ना कि एक जज्बे से आ रहे हैं। और रोज़ की कॉलें जो है ना, वो मुझे ये बताती हैं कि आने वाले भी बहुत प्यार और बहुत जज्बे से आ रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला हम इन सब चीज़ों में सक्सेसफुल होंगे, आपकी उम्मीदों पर पूरे उतरेंगे।
अहमद भाई, आपकी तरफ आती हूँ।
मेलों में, एक्सपोज में हमेशा ख़वातीन बहुत एक्टिव रहती हैं और ख़ुश भी होती हैं। तो आदमियों के लिए क्या कर रहे हैं आप? तो फैशन डिज़ाइनिंग से लेके एंटरटेनमेंट से लेके हर चीज़ में आदमी भी शाना बशाना मौजूद हैं। तो अब थोड़े से जो ख़वातीन हज़रात हमारे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उनके लिए बताइए कि अगर ये फैमिली इवेंट है तो आदमी और बच्चों के लिए क्या है?
और अच्छी बात की आपने, लेकिन उससे पहले एक मैं रिमाइंडर देता चलूँ चैलेंजेस के ऊपर। <clears throat> देखिए, पाबंदियाँ हटाई गई हैं। मुकम्मल तरीके मुकम्मल नहीं, काफ़ी हद तक हटा दी, लेकिन जो पाबंदियाँ हैं, उनकी रेस्पेक्ट की जाए। और उस रेस्पेक्ट के साथ आया जाए। अगर मास्क पहनना ज़रूरी है तो प्लीज़ मास्क के साथ आए। तो ये सब चीज़ें एक रिमाइंडर है। अच्छा अब आइए कि मर्दों के लिए, मर्द जो है बड़े फ़ैशन शो है। बहुत ज़्यादा इसमें फ़ैशन में आगे आगे बढ़े बढ़ रहे हैं आस्ता आस्ता मैंने देखा है। फेशियल करा रहे हैं बाल उगवा रहे हैं और पता नहीं क्या क्या कुछ करा रहे हैं। तो वहाँ पर <laughs> ब्यूटी पार्लर भी है मर्दों के लिए भी और ख़वातीन के लिए भी।
नहीं, जब ये बिज़नेस जब ये बिज़नेस अपॉर्चुनिटी है तो उस हवाले से भी बहुत मुझे
तो नहीं मैं
जी।
अच्छी लगी आपकी बात। ये बात बहुत सही है, स्पेशली यंगस्टर्स जो हैं उनमें तो बहुत ये
हाँ हाँ
जी,
बहुत फ़ैशन है कि
बहुत बहुत रुझान है। हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
दोनों कपल्स जो हैं वो दोनों जा रहे होते हैं मिलके कि चलें और साथ ही बच्चों को भी लेके जा रहे होते हैं।
यस यस एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो मर्दों के लिए बहुत देखिए मर्दों के लिए जो बेस्ट एंटरटेनमेंट है जो अपनी फैमिली को लेकर के आते हैं ना वो अपनी फैमिली में खो जाते हैं। ये उनकी बहुत बड़ी एंटरटेनमेंट है मैंने बहुत ऑब्जर्व किया इस चीज़ की। लेकिन उसके अलावा मर्दों के लिए बहुत अच्छे अच्छे स्टॉल्स हैं नित नए कपड़ों के लिए उनके लिए जनाब बहुत कुछ जो है एंटरटेनमेंट है। मर्द जो है खाने पीने के बड़े शौकीन हैं। <laughs> और वहाँ पर आई देखिए फ़ूड कोर्ट में जनाब बहुत अच्छे अच्छे खानों का इंतज़ाम किया गया है और बड़े शौक़ से खाया जाएगा इंशाअल्लाह। और मर्द जो है वो तरह तरह की चाय भी बहुत पीते हैं ख़वातीन भी बहुत पीती हैं। वहाँ उस चीज़ का भी इंतज़ाम है।
तो वेंडर्स में आपका आपके बिज़नेस के उसमें कोई फिटनेस के तरफ़, क्योंकि आदमी फिटनेस में बहुत इंटरेस्टेड होते हैं।
यस यस यस
Well this is a very good point. और अगर कोई फिटनेस के लिहाज से कोई हमें वाकई वहाँ ज्वाइन करना चाहता है तो वी वेलकम यू आप आए, आज ही कॉल करनी है आप लोगों ने, जैसे ही मुझे देखना है, हलीमा को देखना है, और अहमद तो फिटनेस कराते हैं।
हाँ।
Actually it's a very good idea कि वहाँ पर ऐसा कुछ होना चाहिए। हम इसको ऐड करेंगे हलीमा, आपने बहुत अच्छा पॉइंट दिया है। लेकिन मर्दों के लिए मैं ये बताऊँ कि बिजनेस प्रोफेशन में जो मर्द हैं, सिर्फ इसको इस तरह ना लिया जाए कि ये designers and bridal expo, it's a life style expo. Life style में हर चीज़ आती है। तो जो प्रोफेशनल्स हैं, हमारी कम्युनिटी में ये होता है ना कि मोस्टली लेडीज़ जो हैं वो मेकअप आर्टिस्ट और ब्यूटिशियन, लेकिन अब बहुत सी लेडीज़ ऊपर आ रही हैं। जैसे मैं रियल एस्टेट एजेंट हूँ और not now, in more than twenty years I am a real estate agent. तो आई I mean अब प्रोफेशन में आ रही हैं हमारी ख़वातीन और बहुत मौजूद हैं। लेकिन ये कि वहाँ पर आप लगा सकते हैं, ये अपने इंश्योरेंस ब्रोकर्स आ सकते हैं, हेल्थ एंड फिटनेस तो अब आना ही आना है, और इसके अलावा डेंटिस्ट हमारे साथ आते हैं, मॉर्टगेज ब्रोकर आते हैं, रियल एस्टेट एजेंट्स आ सकते हैं।
मतलब हर किस्म की बिजनेस कम्युनिटी हमारे यहाँ वेलकम है और हम चाहते हैं कि उनकी इन्फॉर्म, अगर उन, उनके सेल नहीं है तो उनकी प्रमोशन तो होगी, उन अपने बिजनेस को वहाँ लाएं, उनको दिखाएं कि आप किस बिजनेस में हैं। और इंशाअल्लाह ताला जितना फाइनेंशियल लॉस हुआ है अब तक हलीमा, उसको Ahmed and Shehla Jafri तमाम अपने इवेंट्स में ला के बिजनेस कम्युनिटी को उनको वापस वहाँ ला के खड़ा करेंगे। और मैं फिर से वेलकम करती हूँ किसी भी business, life style expo as well, तो हर बिजनेस इज़ वेलकम वहाँ पर। हर तरह के स्टॉल्स लग सकते हैं, हर तरह की इंफॉर्मेशन टेबल लग सकती है वहाँ पर। और इसके अलावा मर्दों के लिए जैसा ही कहा है कि आप यकीनन वहाँ आएँ और आप सपोर्ट करें ख़वातीन को। मर्दों के लिए सबसे बड़ी बात यह कि जो बिजनेस ख़वातीन बिजनेसेस ला रही हैं या कर रही हैं जो, या जो उन बिजनेसेस को पे सेल हो रही है, वो ख़वातीन अगर आप समझते हैं कि कर रही हैं या आप करें, तो सपोर्ट बहुत ज़रूरी है मर्दों की हमारी कम्युनिटी में आ, इस किस्म के इवेंट में, क्योंकि ख़वातीन ज़्यादा इसमें पार्टिसिपेट करती हैं।
अहमद भाई, आपकी तरफ आऊँगी। आप ये बताइए कि आप क्या समझते हैं कि फैमिली लाइफ इस कोविड के दौरान स्ट्रॉन्ग हुई है या डिजास्ट्रस हुई है? आपकी क्या ओपिनियन है?
मैं बताऊं आपको, सिर्फ not fifty fifty but seventy thirty, yes okay. Seventy percent लोग अकल से उन्होंने काम लिया और वो डिस्टर्ब नहीं किया उन्होंने अपने आप को।
हम्म
Less than thirty percent I would say, उसमें भी फिफ्टी फिफ्टी के बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस वाले बहुत कम है और कुछ डिस्टर्बेंस तो ज़रूर हुई है इस पेंडेमिक। क्या फाइनेंशियल, और ये फाइनेंशियल डिस्टर्बेंस जो है वो बहुत ख़राब चीज़ है, बहुत
ये बहुत दूर तक जाती है, इसके
बहुत दूर
दूर तक जाती है।
बहुत ज़्यादा कॉन्सिक्वेंसेस।
एग्जैक्टली। तो इसी फाइनेंशियल चीज़ को कवर करने के लिए ये जो इवेंट्स हैं, ये जो आप देखें कि कितनी ख़वातीन की कॉल्स इनके पास आई कि खुदा खुदा करके शहला आपने सिलसिला शुरू किया और हम आपके साथ हैं। ख़वातीन ही आती हैं, वो सब क्या है, वो अपने घर को सपोर्ट करती हैं। मैं उनको तहे दिल से मैं उनको बहुत इज्जत करता हूँ, उन ख़वातीन की जिन जो कि हिम्मत करके उठा के सामान लाना करना, और ये it's it's not a joke. And यकीन करें, शुरू शुरू में आज से मैं बहुत सालों की पहले की बात बता रहा हूँ कि यहाँ जो हमारे मर्द हज़रात थे वो सपोर्ट नहीं करते थे। I have seen myself. Now things are changed.
Change
They support their wives, their sisters, their mothers, everything. पूरी पूरी फैमिली जो है वो मैंने देखा कि वो इन्वॉल्व होती है, which is a very good thing. और आप देखें कि मैंने ख़ुद उन घरों को देखा है जाकर कि मैं रियल एस्टेट बिजनेस में हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह they are they are very much improved. तो ये जो है जो जो कुछ हुआ आपने जो बात की, तो इंशाअल्लाह ताला वो जो थर्टी परसेंट या उससे भी लेस जो डिस्टर्बेंस हुई थी, अल्लाह पाक से दुआ है कि within short period of time वो भी ठीक हो जाएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। और अल्लाह पाक से दुआ है कि रब्बुल इज़्ज़त इस चीज़ को कभी हमारे दरमियान ना लाए, कोविड को।
The team of two, just for
Ahmad and Shehla Jafri, the team of two just for you, bringing you Designers and Bridal Expo, March 19th and 20th at Mississauga Convention Center from 1 p.m. till 11 p.m.
Showcasing casual, formal and bridal wear, jewelry, fashion and beauty, event decor, exhibition sale, fashion show, food, music, variety of stalls. Free admission and parking, 647-273-2393.
Shehla, आपकी तरफ आऊँगी वापस। बहुत सा बिजनेस स्विच हो गया वर्चुअल रियलिटी की तरफ,
डेफिनेटली,
हम्म हम्म
बहुत से बिजनेसेस ख़त्म हो गए, बहुत से कॉन्सेप्ट चेंज हो गए।
बिल्कुल।
आप कम्युनिटी में बहुत एक्टिव हैं, बहुत काम करती हैं, आपको क्या लगता है क्या कम्युनिटी तैयार है फ्यूचर को फेस करने के लिए उसकी तमाम तर नई रियलिटीज़ के साथ, या कि अभी भी हम बहुत पीछे हैं?
हलीमा, देखें, तैयार भी है, लेकिन उनको हार्ड वर्क भी करना होगा उसके लिए, तैयारी और करनी होगी, क्योंकि हमारी कम्युनिटी में पहले इसकी कमी थी। वर्चुअली हम लोग इतना ज़्यादा काम नहीं करते थे, बिलीव नहीं करते थे इसके ऊपर, लेकिन अब मजबूरी है और उनको करना पड़ेगा हमारी कम्युनिटी को। ये मैं मैसेज भी दे देती हूँ कि हमारी कम्युनिटी को तैयार रहना चाहिए और हर जिस जैसा दौर हो उसके साथ हमें मर्ज होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी बहुत होनी चाहिए। लेकिन मुझे लगता है कि माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे मैं हम बिज़नेस में, रियल एस्टेट एक ऐसा बिज़नेस है जिसमें आपकी सोशली आप बहुत इन्वॉल्व होते हैं कम्युनिटी के साथ, तो काफ़ी काफ़ी हद तक, इवन मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं, मेरी अम्मी जान के पास अब टैबलेट भी है और सेल फोन भी है <laughs> इसलिए कि आना जाना ख़त्म हो गया था, तो वर्चुअली मुलाकात हो रही थी। तो जब वो कर सकती हैं तो फिर हम सब क्यों नहीं कर सकते, और हमें करना पड़ेगा। और माशाल्लाह ऐसा हो रहा है कि ज़्यादातर काम जो है वो आपके घर बैठे हो रहे हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम सुस्त हो जाएं और हम घर बैठ के काम करें, लेकिन ये कि जैसा माहौल हो हमारी कम्युनिटी को जैसा वक्त हो उसके साथ चलना चाहिए और चलेगी, क्योंकि जो यंग जनरेशन आ रही है वो तो इसी की है, है ना?
आ, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। अहमद भाई, अब आपसे बात ख़त्म करते हैं, रैप अप करते हैं।
हम्म।
आप क्या देखते हैं कि हमारे आ, हमारे कम्युनिटी के लोग इक्विप्टेड हैं फ्यूचर फेस करने के लिए?
Yes, they are. Why? Because मजबूरी है। Why they lost a lot? Why they they learn a lot of lesson.
So combination of everything comes to this कि वो डेफिनेटली इसकी इस चीज़ के लिए तैयार हैं और मुकाबला करेंगे। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ they will overcome with this definitely
Any message, anything you want to add into that, anything you want to convey to the people or your observation or anything?
Shehla ji फरमाइए।
बिल्कुल मैसेज तो बहुत सारे हैं, होता है ना अपॉर्चुनिटी मिले तो फिर लेकिन ये कि मैं यही कहूँगी कि सबसे पहले तो मैं कॉन्ग्रेचुलेट करूँगी कि हम वापस आ रहे हैं अपनी रियल लाइफ में और इसको हमें संभालना है कि किस तरह हमें आना है रियल लाइफ में।
हाँ।
और Ahmed and Shehla Jafri the team of two just for you आपके साथ हैं और इसीलिए तमाम इवेंट्स शुरू हो रहे हैं, कम्युनिटी कनेक्शन शुरू हो रहा है कि आप लोग आगे बढ़ें और आगे बढ़ के एक दूसरे के साथ मिल के चलें, हाथ में हाथ डालें। मतलब हमने अगर इवेंट ऑर्गेनाइज किया या किसी ने भी, तो आप उसमें हिस्सा ज़रूर लें। एज ए बिजनेस कम्युनिटी आएँ, एज ए गेस्ट आएँ, एज ए वेंडर आएँ, किसी भी तरह से एज ए वॉलंटियर आएँ, आपने हर चीज़ में शामिल होना है, हर चीज़ में हिस्सा लेना है और अपने आप को और ज़्यादा मेंटली स्ट्रांग करके वापस कदम रखना है रियल लाइफ में।
जी अहमद साहब।
बिल्कुल यही मैं इनसे बिल्कुल बात जो उन्होंने की I agree with that and उसमें सिर्फ एडिशन ये करूँगा कि एक रिस्पेक्ट के साथ डिग्निटी डिग्निटी के साथ नॉलेज के साथ और एक इरादे के साथ और उसके साथ एक कॉन्फिडेंस के साथ। Join us join the team जो भी कर रहे हैं कम्युनिटी में मुख्तलिफ लोग हैं मुख्तलिफ आप देखेंगे कि बहुत से लोग बहुत कुछ कर रहे हैं तो उनको सपोर्ट करें। और उसके साथ साथ फिर साथ साथ चलने में जो मज़ा आता है इंशाअल्लाह अज़ीज़ और हम सब मिल करके बहुत आगे पहुंच सकते हैं और इंशाअल्लाह पहुंचेंगे।
इंशाअल्लाह।
आप दोनों ख़वातीन हज़रात का आज के प्रोग्राम में आने का बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
Thank you very much.
Viewers, Community Debate में हमेशा हम बात करते हैं कम्युनिटी की, कम्युनिटी की लेटेस्ट न्यूज़ की और जो कुछ हो रहा है। पेंडेमिक के बाद ज़िंदगी की रियलिटीज़ चेंज हो गई हैं, उसके साथ हमें बदलना पड़ेगा। बहुत सी चीज़ें उस तरह नहीं होंगी जिस तरह होती हैं। जैसे कि मैंने प्रोग्राम के शुरू में ही कहा कि ये ए सी अब हमें आफ्टर कोविड लाइफ में जाना है, जो कि कम्प्लीटली आउट ऑफ कोविड नहीं है, क्योंकि उसके साथ साथ बहुत सी और रियलिटीज़ हैं जिन जो इवॉल्व करके जो चेंज्ड हैं। सो हमने एक नई दुनिया में कदम रखा है और उस दुनिया में कदम से कदम मिलाकर चलना है। एक्सो एक्सपो पे ज़रूर तशरीफ़ लाइए और अपनी फैमिली के साथ एक अच्छा एंटरटेनमेंट कीजिए। इन अल्फाज के साथ आज का Community Debate मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
Hello and अस्सलाम वालेकुम Ahmed and Shehla Jafri the team of two just for you आपके सामने हाजिर जनाब खूबसूरत प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं हम मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर में। Designers and Bridal Expo 2022 March 19th and March 20th, Saturday and Sunday. Free admission, free parking, fashion show, lots of food and lots of entertainment there and lots of stall booking available. You have to be there.
Yes, uh, Ahmed and Shehla Jafri, the team of two just for you. 647-273-2393 for stall booking. Just come down and enjoy your day. Not only one day, two days expo. 19th and 30th, like Shehla said, Designers and Bridal Expo, one of the best and very well known event for the community. Please join us 647 273 2393 for stall booking and sponsorship. Thank you so very much. See you there.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.